सर्दी अभी पूरे तरीके से गई नहीं है तो मैंने सोचा सर्दी जाने से पहले एक और सर्दी की डिश आपके, आपको दिखा दूँ। तो ये है चने दाल का हलवा। इसको बनाना बहुत ही ज़रूरी है सर्दी में, आप भी बना लीजिएगा जैसे ही ये वीडियो देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए चना दाल लेंगे हम तीन चौथाई कप और उसे भिगो कर पहले धो लें अच्छे से और भिगो के रखें चार से पाँच घंटे। इसके बाद मिक्सी में हम इसे पीस लेंगे। पानी अगर ज़रूरत पड़े तो ही आप एक चम्मच डालें, नहीं तो बिना पानी डाले आप इसे पीस लें तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो इसका पेस्ट हमने बना लिया है। अब एक पैन लेंगे या कढ़ाई, उसमें हम घी गर्म करेंगे। घी लगभग हमको लगेगा चार से पाँच चम्मच, उससे ज़्यादा भी आप डाल सकते हैं, लेकिन कम से कम चार से पाँच चम्मच ज़रूरी है, वो भी बिना मेल्ट वाला चार से पाँच चम्मच। जब वो अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद हम इसमें डालेंगे चना दाल का पेस्ट। दाल का पेस्ट डालने के बाद आप फ्लेम को लो टू मीडियम कर लीजिए और उसमें हम इसे भूनेंगे जब तक ये पूरा भुन ना जाए, अच्छी सी खुशबू आने लगे तब तक, क्योंकि जितना पानी हम इसमें पीसते समय डालेंगे उतना हमको टाइम लगेगा, इसलिए मैंने कहा था इसमें कम पानी डालिएगा। और एक और शॉर्ट ट्रिक है, आप क्या कर सकते हैं, जब भीगी हुई दाल को कुकर में एक सीटी दे दीजिए, उसके बाद इसे पीस लीजिए, उसके बाद आप घी में डालकर इसे रोस्ट कीजिए। तो वो भी अच्छा तरीका है, शॉर्ट ट्रिक है, लेकिन अगर आप जिस तरीके से मैं बना रही हूँ वैसा बनाएंगे तो बढ़िया फ्लेवर आएगा, लेकिन थोड़ी मेहनत लगेगी, लगभग आधा घंटा आपको भूनना पड़ेगा। और थोड़ी सी मेहनत कर लीजिए क्योंकि मेहनत का फल मीठा होता है। तो जब तक वो भुन रहा है हम चाशनी बना लेते हैं, मतलब ये तार वाली चाशनी नहीं बनाना है, तो इसके लिए हम गुड़ लेंगे। गुड़ ही लेना है आपको क्योंकि इसमें गुड़ का ही बढ़िया टेस्ट आता है। इसकी जगह पे अगर आप गुड़ नहीं है और एकदम बनाना तो ही शक्कर है, नहीं तो नहीं। तो जितना हमने भीगी हुई दाल लिए थे तीन चौथाई कप, उतना ही गुड़ लिया है और उतना ही पानी, और उससे हम सिरप बनाएंगे। सिर्फ मेल्ट करना है और कुछ भी नहीं। तो अच्छे से ये उबल जाए और पूरा मेल्ट हो जाए तब तक इसे पकाना है। सिरप तो बनकर हमारा तैयार हो गया है। अब चलते हैं चना दाल की तरफ कि कितना रोस्ट हुआ है। तो देखिए जैसे ही वो भुनती जाएगी तो इस तरीके से वो बारीक पाउडर जैसा बनता जाएगा, थोड़ी थोड़ी दाने दाने वाला ऐसा बनता जाएगा और बढ़िया खुशबू आएगी और कलर भी इसका चेंज होगा। तो मेरे को लगभग लगा है आधा घंटा। तो इसे हमने भून लिया है बढ़िया से। अब इसमें डालेंगे सिरप, तो गुड़ का सिरप हम डालेंगे। अगर आप शक्कर की चाशनी बना रहे हैं तो उसको भी ऐसे ही बनाना है, मेल्ट ही करना है। और फिर डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे ढककर पकाइए लो फ्लेम पे, ताकि ये दाने जो हैं, जो अगर कड़क से हैं थोड़ी, तो वो ढककर पकाने से सॉफ्ट हो जाएंगे अंदर तक और आपको खाते समय अच्छा लगेगा। तो ढककर अच्छे से पका लें, बहुत ही जल्दी बन जाएगा ये। थोड़ा सा टाइम बस भूनने में लगता है, उसके बाद अगर आप सिरप डाल लिए तो टाइम ज़्यादा नहीं लगेगा। अब डालेंगे इलायची पाउडर।
अच्छे से मिक्स कर लें। हलवा बनकर हमारा तैयार हो गया है। बस एक चीज़ बाकी है तो ड्राई फ्रूट डाल लेते हैं। इसके लिए एक चम्मच घी गर्म किया है, उसमें डालेंगे कटे हुए ड्राई फ्रूट्स, काजू, बादाम, किशमिश और जो भी आपको डालना है वो डाल लीजिए। इसको थोड़ी हल्का ब्राउन होने तक रोस्ट करेंगे और रोस्ट करने के बाद गार्निश करेंगे हलवे में और फिर गर्मा गर्म खाइए या फिर ठंडा भी खा सकते हैं। ज़रूर बनाइए और रेसिपी पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि और भी वीडियोज़ आप देख सकें। Thank you.